तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग। और हाँ भाई, फाइनली यहाँ पे Realme वालों ने Realme C to का सक्सेसर Realme C three India के अंदर ऑफिशियली अनवील कर दिया है। नो डाउट फोन काफी कमाल का है, लेकिन भाई फिलहाल के लिए मैं आप लोगों को ये फोन बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। मतलब रिकमेंड तो करूंगा लेकिन ग्यारह तारीख के बाद, क्योंकि भाई साहब ग्यारह तारीख को यहाँ पे लॉन्च होने वाला है Redmi nine A। और हाँ भाई, ये बात तो आपको मालूम ही होगी कि Redmi की ये जो A series है वो सच में काफी कमाल की वैल्यू फॉर मनी वाली सीरीज है। और जैसे कि आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे हो, हाँ दोस्त, हमें Redmi nine A के बारे में वो सारी चीजें मालूम चल गई है जिसकी मदद से हम सब इस फोन को Realme three के साथ कंपेयर कर सकते हैं। और आज इस वीडियो के अंदर हम सब यही करने वाले हैं। और स्टार्ट करते हैं फिर बिना कोई बकवास की जल्दी से इस वीडियो को। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। अब वैसे तो भाई मैं आपको यही बोलूंगा कि आप लोग ग्यारह तारीख का वेट कर लो, लेकिन इसके बावजूद अगर आप लोग इस वीडियो को ग्यारह तारीख के बाद देख रहे हो और यहाँ पे अगर आपको इन दोनों में से कोई एक फोन लेना है तो भाई साहब लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप लोग वहां से जाके ले सकते हो। खैर बिना कोई और बकवास किए जल्दी से कंपेयर करते हैं इन दोनों ही फोन्स को। और सबसे पहले यहाँ पे मैं बातें करना चाहूंगा डिस्प्लेस के बारे में। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो लीक्ड इमेजेस को, जिसे हमें ये बात मालूम चलती है कि Redmi nine A के साथ भी हमें एक सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एच डी प्लस वाली स्क्रीन देखने को मिलने वाली है, जहाँ पे ऑफकोर्स हमें ये वाटर ड्रॉपलेट वाली नॉच का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और वैसे यहाँ फिर यहाँ पे हमने सेम चीज Realme C three के साथ भी देखी, तो डिस्प्ले के मामले में मेरे ख्याल से ये दोनों ही फोन्स काफी कुछ सिमिलर होने वाले हैं। अब जहां तक बातें आती है परफॉर्मेंस के बारे में, तो हाँ भाई देखो, ऐसा हो सकता है कि Redmi nine A के साथ भी आप लोगों को Helio G seventy का सपोर्ट देखने को मिल जाए, जिसे ऑफकोर्स हमने अभी अभी ही Realme C three के साथ देखा। और जहां तक बातें आती है इस चिपसेट की परफॉर्मेंस की, तो जैसे कि आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने इन बेंचमार्क्स को देख पा रहे हो, इस बात में कोई शक नहीं है कि भाई परफॉर्मेंस के मामले में यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली इन फोन्स के। और हाँ भाई देखो, इस चीज को देखने के बाद तो यहाँ पे मैं भी काफी हैरान हूँ, क्योंकि इससे पहले इतनी कम प्राइस पॉइंट पे आपको इतनी तगड़ी लेवल की परफॉर्मेंस आज से पहले कभी देखने को नहीं मिली। सो हाँ भाई देखो, ये बात हंड्रेड परसेंट तो कंफर्म नहीं है, लेकिन फिर भी इस बात के यहाँ पे काफी ज्यादा चांसेस हैं कि Redmi nine A के साथ आपको Helio G seventy का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। खैर दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पे मैं बातें करना चाहूंगा फिंगरप्रिंट स्कैनर के बारे में। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, ना तो ये चीज हमें Realme C to के साथ देखने को मिली और ना ही इस फोन के सक्सेसर Realme C three के साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को नहीं मिला। और जहां तक बातें आती है Redmi nine A के प्रीडिसेसर Redmi eight A की, तो वहां पे भी भाई आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को नहीं मिलता, लेकिन ऐसा हो सकता है कि इस बार आपको Redmi nine A के साथ एक फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिल जाए। अगेन इस बात की कंफर्मेशन मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी इस बात के यहाँ पे काफी ज्यादा चांसेस हैं। वैसे Redmi nine A का एक और काफी कमाल का फीचर जिसे खुद यहाँ पे Xiaomi वालों ने टीज कर दिया है, वो इस फोन का बैक। मतलब हाँ भाई, इस इमेज से हमें ये बात मालूम चलती है कि Redmi nine A का बैक जिस मटेरियल का बना होगा वो यहाँ पे काफी ज्यादा ग्रिपी होने वाला है। और ऑफकोर्स इस मटेरियल की वजह से हाथों से फोन फिसलने के चांसेस यहाँ पे काफी कम हो जाते हैं। तो अगेन ये भी एक काफी कमाल की चीज होने वाली है Redmi nine A के साथ। वेल आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पे मैं बातें करना चाहूंगा कैमरास के बारे में। तो अगेन यहाँ पे भी ये दोनों फोन्स काफी ज्यादा सिमिलर हैं।
क्योंकि जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो इस बात की कंफर्मेशन खुद यहाँ पे कंपनी ने कर दी है कि हाँ इस बार Redmi nine A के साथ आपको डुअल कैमरा सेटअप का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और ऑफकोर्स Realme C three में तो आपको dual rear camera setup Realme C two के ज़माने से देखने को मिल रहे थे, तो अगेन ये भी यहाँ पे काफ़ी कमाल की चीज़ होने वाली है। तो अगेन दोस्त कैमरास के मामले में भी ये फोन्स काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होने वाले हैं। जहाँ तक बात आती है बैटरी की डिपार्टमेंट के बारे में, तो हाँ भाई यहाँ पे भी ये दोनों ही फोन्स काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हैं, क्योंकि दोनों ही फोन्स के साथ आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। एक खास बात यहाँ पे Redmi nine A के साथ आपको देखने को मिल जाएगी वो ये है कि इस फोन के साथ आपको अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि हाँ कहीं बेहतर है सिर्फ दस वाट की चार्जिंग से। तो हाँ इस मामले में थोड़ा सा अच्छा हो जाता है Redmi nine A। बाकी देखो भाई यहाँ पे जो सबसे बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर निकल के आने वाला है कि यहाँ पे आपको कौन सा फोन लेना चाहिए या फिर कौन सा फोन नहीं लेना चाहिए, वो यहाँ पे होने वाली है Redmi nine A की प्राइसिंग, क्योंकि उसके बाद ही भाई इसलिए भी मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग ग्यारह तारीख का वेट कर लो। और बाकी तो भाई जितनी चीज़ें मुझे पता थी इन फोन्स के बारे में, सारी चीज़ों के बारे में फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बता दिया। अब फिलहाल अब यहाँ पे आपके क्या थॉट्स हैं, आपके क्या ख्याल है इन फोन्स के बारे में, यहाँ पे आप कौन सा फ़ोन लेने वाले हो, प्लीज़ हमें आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। और बाकी तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई होगी, और अगर ऐसा है तो मेरे भाई एक लाइक चपकाओ इस वीडियो पे, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, ऐसे और कंटेंट देखना है, वीडियोस पसंद आते हैं घंटे को दबाओ, क्योंकि उसके बगैर यूट्यूब वाले मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको भेजेंगे नहीं, तो मेक श्योर आपका नोटिफिकेशन बेल भी ऑन होना चाहिए। और चलो फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी और वीडियो में, तब तक के लिए।